जैसे लग रहा है कि जो लोग छः महीना ट्रेनिंग करने के बाद उधर जा रहे हैं तो उन लोगों के माता पिताजी है ही नहीं है, उन लोगों का कोई परिवार वरिवार नहीं है। से ये लोग देखो, खुद देखो क्या ये लोग कर रहे हैं। आतंकी हमले में फायरिंग के दौरान मौत हो, हो गई। जय हिंद एवरीवन। जितने साथी अग्निवीर में भर्ती हो गए हैं या अग्निवीर का तैयारी कर रहे हैं, तो जैसे लग रहा है कि ये लोग अपने भारत देश का है ही नहीं है, किसी दूसरे देश से आकर ये लोग अग्निवीर का तैयारी कर रहे हैं या अग्निवीर में भर्ती हो रहे हैं। क्या सरकार इन लोगों के साथ इतना ज़्यादा भेदभाव कर रही है? अब जो लोग ये सोचेंगे कि सरकार का इसमें क्या कसूर है, सरकार का इसमें क्या गलती है, तो जो भी अपने देश में जो भी सिस्टम चल रहा है ना, प्रेजेंट टाइम में जो सरकार है उसी के अंदर में सारा सिस्टम है, ठीक है ना। अभी देखो अपने देश के हम लोग आज एक ऐसे जवान खोए हैं जो अग्निवीर जीडी में भर्ती होकर Para Commando में सिलेक्शन लिए थे, और Para Commando में वैसे नहीं सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है ना। अभी अग्निवीर जीडी में भर्ती होने के लिए कितना ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। भले से indian army का नाम बदलकर अग्निवीर रख दिया गया है, indian army के अंदर टीओडी लागू कर दिया गया है, अग्निपथ योजना लागू कर दिया गया है, इसमें भी पेपर निकालना पड़ रहा है, इसमें भी 1600 मीटर का दौड़ मारना पड़ रहा है, और इसमें भी अगर आपका हाइट एक सेंटीमीटर कम रहेगा ना या कहीं भी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगा ना, सब कुछ पास करके वहां तक गए रहोगे, वहां से वापस आ जाओगे। लेकिन तभी भी मतलब इन लोगों के साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव देखने को मिल रहा है। अभी हमारे देश के जो Para Commando शहीद हुए हैं ना, आप लोग देखे होंगे, बहुत कम ही लोग ऐसे होंगे मतलब जो लोग इसके बारे में बताए होंगे, इसके बारे में चर्चा किए होंगे। हमें लगता है कि शायद ये अपने देश के पहले ऐसे जवान हैं जो अग्निवीर से Para Commando में भर्ती हुए थे, जिनका नाम है जितेंद्र सिंह तंवर, और ये जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों से लड़ाई लड़ते हुए शहीद हो गए। वाले न्यूज वाले तो इसके बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं किए हैं, लेकिन जो न्यूज वाले इसके बारे में बताए भी है ना, तो पता है क्या लिखे हैं, अग्निवीर से Para Commando में जो भर्ती हुए थे तो ये रैड़ी के रहने वाले थे। ये न्यूज वाले लोग लिखे हैं कि रैड़ी के अग्निवीर की आतंकी हमले में मौत। देखो यहाँ पर शहीद ना लिखकर, वीर गति को प्राप्त ना लिखकर मौत लिखा गया है। बोला जा रहा है कि मौत सर्च ऑपरेशन के दौरान हुआ था हमला। यहाँ पर लिखा जा रहा है कि रैड़ी उपखंड क्षेत्र की छिलोड़ी ग्राम पंचायत के नवलपुरा मरोड़ कला गांव निवासी एक अग्निवीर की श्रीनगर के आतंकी हमले में मौत हो गई। देखो कितना आसानी से न्यूज वाले लोग छाप दे रहे हैं और मौत मौत लिखे हैं। और ये सरकार जो भारतीय सेना के साथ ऐसा कर रही है, तो शायद इन लोगों को ये नहीं पता है कि Para Commando वाले एक नॉर्मल इंसान नहीं होते हैं। पहले अग्निवीर जीडी में भर्ती होते हैं, अग्निवीर जीडी में भर्ती होने के बाद उसमें भी दौड़ होता है, और ऐसा नहीं है कि सभी लोग दौड़ पास कर लेंगे, जो मेहनत किया रहता है ना वही पाँच किलोमीटर का दौड़ पास करता है। जो ट्रेनिंग होता है ना वो बहुत हार्ड होता है। यहाँ पर लिखा गया है कि गांव में सन्नाटा पसर गया, सरपंच प्रतिनिधि मुरलीलाल यादव व अग्निवीर के बड़े भाई मोनू राजपूत ने बताया कि जितेंद्र सिंह तंवर पुत्र मगन चंद्र तंवर श्रीनगर आर्मी के Para Commando पद पर कार्यरत थे। अब देखो तो इस न्यूज के माध्यम से बताया जा रहा है कि ये जो जितेंद्र सिंह तंवर हैं ये जम्मू कश्मीर में तैनात थे।
अब आप लोग खुद सोचो कि भारतीय सेना के साथ कितना बड़ा खिलवाड़ किया जा रहा है। ये लोग पहले बोले थे कि अग्निवीर वाले जम्मू कश्मीर में नहीं जाएंगे, लद्दाख में नहीं जाएंगे जब तक परमानेंट नहीं हो जाते हैं, ऐसा एक न्यूज के माध्यम से बताया गया था। लेकिन प्रेजेंट टाइम में क्या देखने को मिल रहा है, ये लोग छः महीना ट्रेनिंग करा रहे हैं और पहले जैसा ट्रेनिंग भी नहीं हो रहा है। ये मैं अपने पास से नहीं बोल रहा हूँ, खुद अग्निवीर के जवान लोग हमारे पास फोन करते हैं, वो लोग बताते हैं। तो ये लोग छः महीना ट्रेनिंग करा रहे हैं और छः महीना ट्रेनिंग कराने के बाद लद्दाख भेज दे रहे हैं, जम्मू कश्मीर भेज दे रहे हैं। जैसे लग रहा है कि जो लोग छः महीना ट्रेनिंग करने के बाद उधर जा रहे हैं तो उन लोगों के माता पिताजी है ही नहीं है, उन लोगों का कोई परिवार वरिवार नहीं है। मतलब यार जैसे ये लोग देखो, खुद देखो क्या ये लोग कर रहे हैं। यहाँ पर आगे लिखा गया है कि जिनकी सर्च ऑपरेशन के दौरान आतंकी हमले में फायरिंग के दौरान मौत हो, हो गई। अब सोचो यार, मतलब क्या हो रहा है यार, ये बहुत गलत हो रहा है, ठीक है ना। कम से कम साल डेढ़ साल ये लोग ट्रेनिंग कराते हैं, उसके बाद से उधर भेजते हैं तो मतलब कुछ समझ आता है। छः महीना के ट्रेनिंग कराने के बाद ये लोग जम्मू कश्मीर में भेज रहे हैं, लद्दाख में भेज रहे हैं। बस बात ये है ना कि ये मीडिया वाले बिक चुके हैं, ये लोग तो सरकार से सवाल जवाब करेंगे नहीं, सरकार के मन में जो जो आ रहा है वो वो सरकार सेना के साथ कर रही है। पर लिखा गया है कि अग्निवीर का पार्थिव शरीर शनिवार तक, मतलब आज ही पैतृक गांव नवलपुरा में पहुंचने की संभावना है। आप कहीं से भी हो, कुछ भी कर रहे हो, अपने फौजी भाई के आत्मा के शांति के लिए दो मिनट मौन जरूर रहना। और जो सरकार प्रेजेंट टाइम में देश को चला रही है ना, उस सरकार से बस एक ही अपील है, ये जो भारतीय सेना के साथ भेदभाव किया जा रहा है ना, ये भेदभाव समाप्त होना चाहिए। नहीं तो जो आप लोग कुर्सी पर बैठकर सरकार चला रहे हो ना, जो ये सिस्टम चला रहे हो ना, ये ज़्यादा दिन तक नहीं चला पाओगे, ठीक है ना। और जितने भी भाई इस साल वोट देने जाएंगे तो वो लोग सोच समझकर अपना वोट देंगे, ठीक है ना, नहीं तो फिर उन्हीं लोगों को भुगतना पड़ेगा। मतलब आप लोग देखो यार, जितने भी साथी तैयारी करने वाले हैं वो लोग कहीं का नहीं है, और जितने लोग कुर्सी पर बैठे हुए हैं उन लोगों को पेंशन सुविधा मिल रहा है और पता नहीं क्या क्या मिल रहा है। और यहाँ मतलब सारी चीज़ें होने के बाद लोग अपने देश के लिए जान कुर्बान कर दे रहे हैं, तभी भी उन लोगों के परिवार वालों को मतलब कुछ भी उतना सुविधा नहीं मिल रहा है जितना एक नेता को मिल रहा है। तो ये सब कुछ सुधार होना चाहिए मेरे भाई। बाकी ये वीडियो आगे तक आप लोग शेयर ज़रूर करना, ठीक है ना। ऐसा वीडियो भी आप लोगों को शेयर करने के लिए बोलना पड़ता है यार, ऐसा वीडियो बिना कहे सुने आप लोग एक दूसरे के पास शेयर कर दिया करो, ठीक है ना। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। देखते हैं आगे इसको लेकर क्या देखने को मिलता है।